Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं, शॉर्ट्स क्रिएटर हैं, शॉर्ट्स का चैनल है आपका यूट्यूब के ऊपर, तो आपको ये अच्छे से पता होगा कि शॉर्ट्स की जो वीडियो की जो टाइमिंग होती है वो एक मिनट से कम की होती है। मतलब हम जब एक मिनट से कम की वीडियो बनाते हैं तो वो हमारी शॉर्ट्स कैटेगरी में आती है। जैसे हम 20 सेकंड, 30 सेकंड, 40 सेकंड, 15 सेकंड इस तरीके की वीडियो बनाते हैं तो उन्हें हम शॉर्ट्स वीडियो कहते हैं। पर यहाँ पे आजकल यूट्यूबर्स को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है कि वो जब भी 15 सेकंड से ज़्यादा की शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करने की कोशिश करते हैं अपने मोबाइल से, तो वो अपने मोबाइल से शॉर्ट्स को अपलोड नहीं कर पाते जो भी 15 सेकंड से ज़्यादा की होती है। जैसे मान लीजिए उनकी 30 से 40 सेकंड की कोई वीडियो है, वो उसे अपने मोबाइल से अपलोड करने जाएं तो वो 15 सेकंड पे ऑटोमेटिक कट हो जाती है। 15 सेकंड से ज़्यादा की वीडियो वो अपने मोबाइल फ़ोन से अपलोड नहीं कर पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपका इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आया हूँ और आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने यूट्यूब चैनल पे 15 सेकंड से ज़्यादा की शॉर्ट्स वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले अपने यूट्यूब की जो एप्लीकेशन है उस पर क्लिक करके उसे ओपन कर लेना है। तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल की एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है और इसमें आपको अपने चैनल से लॉगिन कर लेना है। मैंने लॉगिन किया हुआ है। उसके बाद आपको सेंटर में यहाँ पे प्लस का एक आइकन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपके सामने तीन ऑप्शन आ जाते हैं, create a short, upload a video और गो लाइव। तो हमें सबसे पहले क्रिएट ए शॉर्ट के ऊपर क्लिक करना है।
तो आप देख सकते हैं मेरा बैक कैमरा इससे ऑन हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे आपको सेंटर में रेड जहाँ पे दिखाई दे रहा है गोला, उसके ऊपर 15 सेकंड लिखा आ रहा होगा, 15। अगर आप 15 सेकंड की कोई शॉर्ट वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं तो आप इससे रिकॉर्ड करके क्रिएट कर सकते हैं। और कैमरे को आप यहाँ पे टॉप राइट साइड में कैमरे का जो ये आइकन दिखाई दे रहा है आपको, इससे आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। बैक करना है या फ्रंट करना है, अभी ये बैक कैमरा हो रखा है। तो यहाँ पे 15 सेकंड की बनाना चाहते हैं तो इसी तरीके से बस आपको रेड जो आइकन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है और 15 सेकंड की वीडियो आपकी बन जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे 15 सेकंड के ऊपर तो ये 60 सेकंड हो गया अब,
तो 60 सेकंड की वीडियो अब बन जाएगी। अब आप रेड पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो 60 सेकंड तक आपकी वीडियो बन जाएगी और वो फिर ऑटोमेटिक रुक जाएगी 60 सेकंड के बाद। ऐसे ही जब आप 15 पे करेंगे तो 15 सेकंड तक की बन के वो फिर रुक जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी क्रिएट कर सकते हैं Short Video को। उसके अलावा यहाँ पे साइड में, लेफ्ट साइड में नीचे ही आपको गैलरी का ऑप्शन मिलता है। आप इस पर क्लिक करके गैलरी से कोई अपनी Short Video भी अपलोड कर सकते हैं। उसके लिए मैं आपको एक अलग तरीका बताता हूँ। यहाँ पे आपको कैंसिल कर देना।
आप 15 सेकंड से ज़्यादा की Short Video को कैसे अपलोड करना है उसका मैं आपको तरीका बताता हूँ। तो उसके लिए मैंने आपके लिए यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है आपको, और मैंने आपके लिए यहाँ पे दो वीडियो बना रखी हैं। एक तो मैंने नाइन रेशियो सिक्सटीन में बना रखी है जो 23 सेकंड की है, और दूसरी मैंने सिक्सटीन रेशियो नाइन में बना रखी है जो 28 सेकंड की है। तो मैं आपको बता देता हूँ, आपको यहाँ पे अपलोड ए वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। आपको यहाँ पे अपलोड ए वीडियो के ऊपर क्लिक करना है और गैलरी से अपनी उस वीडियो को अपलोड कर देना है। तो मैं यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ जल्दी से अपलोड पे क्लिक करके। तो आप देख सकते हैं मेरी जो ये वीडियो है 28 सेकंड की है और ये मैंने सिक्सटीन रेशियो नाइन में ले रखी है, जो यूट्यूब का साइज़ होता है यूट्यूब वीडियोस बनाने का, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं आप 28 सेकंड की है, Short Video है। तो यहाँ पे जब हम नेक्स्ट करेंगे और एक बार और नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे ये no it's not made for kids. तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं ये अपलोड वीडियो लिखा आ रहा है। अगर ये Short Video की सेक्शन में जाती तो यहाँ पे upload short लिखा आता है। ये 28 सेकंड की है लेकिन ये सिक्सटीन रेशियो नाइन में है, इसलिए ये अपलोड वीडियो लिखा आ रहा है। मतलब ये आपकी एज ए वीडियो वर्क करेगी। जो आप अन्य बड़ी वीडियो डालते हैं उस तरीके की वीडियो ये मानी जाएगी, ये शॉर्ट में नहीं आएगी। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। इसमें बैक आ जाना है, फिर बैक आ जाना है। तो आपको हमेशा नाइन रेशियो सिक्सटीन की वीडियो ही सिलेक्ट करनी है। तो अब यहाँ पे मैं दूसरी वीडियो अपलोड करता हूँ, फिर से प्लस पे अपलोड ए वीडियो और एक वीडियो ले लेता हूँ। ये देख सकते हैं आप, ये मेरी 24 सेकंड की वीडियो है और ये मैंने नाइन रेशियो सिक्सटीन में बनाई है, ठीक है, 15 सेकंड से ज़्यादा की है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद फिर से नेक्स्ट, और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे upload short लिखा आ रहा है। तो अगर अब मैं इसे यहाँ से अपलोड करूँगा तो ये Short Video की कैटेगरी में आएगी। तो इस तरीके से आप Short Video को 15 सेकंड से जो ज़्यादा की है उसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपलोड कर सकते हैं। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि आपका जो रेशियो है वो नाइन रेशियो सिक्सटीन होना चाहिए, ठीक है, तभी वो शॉर्ट की वीडियो काउंट होगी शॉर्ट में, वरना वो बड़ी वीडियो में काउंट हो जाएगी अगर आप दूसरे किसी साइज़ में बनाएंगे। तो ये सबसे आसान और अच्छा तरीका है अपनी Shorts Video को जो भी आपके 15 सेकंड से ज़्यादा हैं उनको YouTube पे अपलोड करने का।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके ही अपनी Short Video को जो भी 15 सेकंड से ज़्यादा की है उसे आप अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर सकते हैं। उसमें कोई भी प्रॉब्लम अब आपको नहीं आएगी। फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.